इतना बच्चा सफल होना मुस्किल होता है लेकिन क्यों होता है क्योंकि बच्चियों को जियो है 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 यह व्रीवन इस इस और वियर और वाचिंग मैं को जानिके स्टुडे अमिर सार विश्चार विडाट ख्लास इन और अरंगा बाद बहुत बहुत धन्यवाद आपका सर आप competitive exams की प्रिप्रेशन करवाते हैं सर किस तरह से बचा प्रिप्रेशन करें competitive exams की ताकि सही समय पर सफलता मिल सके देखिए सबसे competitive exam के लिए सबसे बड़ा मुलमंत रहे कि आप regulatory रखिए अगर आपके अंदर regulatory होगा तो आप बहुत अच्छा कर सकते हैं और regulatory के साथ साथ एक अच्छा platform मिलना चाहिए जैसे कि बच्चों को बहुत सारे बच्चे ऐसे उनको यही समझ नहीं आता है किस exam के लिए क्या पढ़े उसके लिए exam में आता है उस question को पढ़ते हैं कि भालतू भी जैसे देखिए आप बहुत सारे बच्चे पढ़ते तो सब बच्चे हैं पर सफल नहीं होते हैं आप बताईए SAC में 25-35 लाग के बीच बच्चे फॉम भरते हैं और उसमें सफल होते हैं 8000 आप बताई 8000 ही सफल होते 25-30 ला होगा कि पैसेंस रखना होगा क्योंकि इसमें थोड़ा लंबा तयारी होता है और अगर आप लंबे समय तक तयारी करेंगे अच्छे से करेंगे रखेंगे सेट बनाना बहुत ज़रूरी है अगर आप कंपर्टीशन का तयारी करते हैं सेट बनाने से क्या होता है यह जैसे म अब जचान के नहीं होता आप उससे पहले चीड़ बनाना पड़ेगा क्योंकि जो एकजान का पैटर्न है उस पैटर्न पर आपको पहले से Bald Something होगा अगर आप पहले से प्रक्रेटिस कर लेंगे तो आपjht अच्छा कर सकते है जैसे हमारे यहाँ भी आप बिराट क्लासेस का नाम सुने होंगे बोड देखे होंगे इस साल हमारे यहाँ से 50 बच्चे सफल हुए है नौकरी में गया है सरकारी नौकरी में तो आप देखिए और यही कारण है कि और अंगाबाद में आप पूछिए किसी से भी बिराट क्लासेस यहाँ और अभी भी हमारे यहाँ 1600 से 1700 बच्चे पढ़ते हैं आप समझ सकते हैं दो एस्टूडेंट से सुरू करके 1700 बच्चे तक का सफर तै करना कितना मुस्किल है लेकिन फिर भी हम बच्चों पर बहुत ध्यान देते हैं हमारे यहाँ का खास बात है कि हम एभरी सटाड़े और संडे टेस्ट रखते हैं जैसे बच्चे नहीं चाहते कि उतना टेस्ट हो बच्चे अगर देखिए आप बच्चे के मन से चलेंगे तो रिजल्ड नहीं होगा क्योंकि बच्चे मेहनत नहीं करना चाहेंगे और आप अपने मन से चलना होगा और सबसे कमपटेटिव त्यार कोई बच्चा तयारी करता है, इससे सी का, अब उसको और अंगावाद में उसको प्लेटफॉर्म नहीं मिल रहा है, तो कम से कम टीचर का बात सुनेगा, कैसे पढ़ना है, नहीं पढ़ना है, तो exam competitive का तयारी करेगा, जो टीचर IAC का है, उनका भी आप इंटर्व्यू लेंग होगा, IAC के टीचर से लेंगे, उनसे कुछ फैदा होगा, IAT के बच्चों, IAT के तयारी कराते हैं, उनसे का इंटर्व्यू लेंगे, तो IAT का तयारी होगा, तो हमारे यहां भी जैसे हम अगर ऐसा हो, तो हमारे यहां भी एक हमारे भगना है, जो IAT का तयारी, मतलब IAT दिल में हुआ है तो इस तरह से फायदा होना चाहिए जैसे किसी ना किसी मादम से जैसे आप इस इसका कंड़क्ट करा जो आज हमारे साथ आप है इससे फैदा ही होगा कि जो बच्चे तैयारी करने वाले उनको कम से कम पता चलेगा कि तैयारी किस वे में करें डिबनेटी सब्सक् रमेश चोग जाना है ऐसे जाना है चलना आपको है तो हम लोग एक रास्ता बताने वाले हैं देखिए हम तो पढ़ाते हैं हमारी बैच में 33-3.5-3.300 बैच्चे होते हैं लेकिन सफल नहीं होते हैं सब उसमें से 10-5-15 सफल होते हैं क्यों होते हैं जो बच्चे सही डारेक्श है कि बहाली भी कम हुआ है तो बच्चे कर क्या रहे हैं कि अगर आप जीस तरह से सभी बच्चे पढ़ रहे हैं आप उसे थोड़ा एक्ष्टा पढ़ेंगे तभी आपका रिजल्ट होगा क्योंकि आप देख लिजे रेलेवे का अभी जो बहाली है ग्रूप D का एक लाग सेट था उसमें बच्चे अप्लिकेबल थे एक कडोर से दिर्ड़ कडोर के बीच आप समाझ सकते इतनी जनसंग क्या और आप नहीं पढ़ेंगे तो रिजल्ट मुस्किल है इसलिए पढ़ना पढ़ेगा थोड़ा से सर बहुत सारे स्टुडेंट जो हैं प्रिप्रेशन करते रहा जाते हैं बहुत लंबे समय तक एटलिस्ट होदा क्या है कि रिजल्ट नहीं मिलने के वज़़ा से काफी डिमोटिवेट हो जाते हैं और अपना रास्ता अलग चूज कर लेते हैं किसी अनकाम में वीजी हो जा अलग डायरेक्षण में देखिए आप किसी भी चीज का त्यार किज़े तो पहले यह आप उसका रणीतिक त्यार कीज़ें कैसे त्यार करना है जीत villains आने वाले कोशन उठाईए, देखें कि ancient से कितना सवाल है modern से कितना है, इस से आप देखिए फिर उसे median से कितना है यानि bio से कितना सवाल है इसके अधार पर आपको एक तरीका डिवलप होगा पढ़ने का, बच्चे क्या करते हैं उनको जो teacher, जो किताब बताते हैं, उन लेते हैं पढ़ना सुरू कर देते हैं, इस नहीं समझते को उससे question आएगा की नहीं आएगा, देखिए नौकरी लेने के लिए आपको जितना जरूरी है उतना पढ़ना जरूरी है, जैसे देखिए, माल लिया जाए कि अभी आने वाले समय में अभी group D का exam होने वाला अभी हुआ, खैर उसका notification आया नहीं है लेकिन आएगा, तो उसका notification आएगा, अब बहुत सारे बच्चे को लग रहा कि science pattern पर सवाल पूछेगा, क्योंकि पिछला बार जो, देखिए, exam conduct कुन करा रहा है, TCS, पिछला बार भी technician का exam TCS ही conduct करा था, उसका pattern यह अलग है, उस science पर ज्यादा फोकुस करता है, तो बच्चे अभी से science पढ़ रहे हैं, हो सकता है कि वहाँ पर exam में इस तरह से हुआ है, कि pattern बिल्कुल अलग पर सवाल पूछने लगे, होता है कभी-कभी, बच्चे पढ़ते है, science economic से सवाल हो जाता है, तो गड़बर यहाँ पर हो जाता है, लेकिन केंदर सरकार के बाहली मैईसा भी तक हुआ नहीं है बिहार सरकार में ऐसा हुआ है, बिहार पुछना चाहिए, बिहार पुलिस का एक pattern है कि तिहास भगोल और ऐसा सवाल पूछ दिया, कि बच्चे उसे सो में तीस भी नहीं बन पाए, इतना मुश्किल हुआ, तो आपको pattern पर पढ़ना होगा, जो syllabus है, पहले तो syllabus देखिए, पहला काम, competitive त्यारी करने वाले बच्चों को हम आपके मादें से बता देना चाहते हैं, आप किसी भी चीज का त्यार कीजे, पहले syllabus देखिए, और syllabus देखने के लिए आप YouTube का सहरा लिजे, नहीं तो आप Google पर सर्च कर लिजे, सभी चीज का syllabus है, syllabus देखिए, उसके से बाद syllabus में देखिए कि कौन सब्जेक्ट से कितना सवाल आता है, उसके, मतलब according आप तैयारी अगर करेंगे, तो आप बहुत अच्छा कर सकते हैं. Sir, बहुत सारे students कूद का analysis किये भी नहीं, preparation करना सुरू कर देते हैं, होता क्या कि directly VPS, UPSC exams का, बड़े exams का preparation करते हैं, तो क्या students, उसा फलता भी नहीं मिलती है, तो क्या students को थोड़े चोटे level के exam, जैसे group D से start करना चाहिए, preparation करना और या फिर directly बड़े exams के लिए ही जाना चाहिए? नहीं, जैसे मान लिए जाकि अगर आपका focus VPSC है, तो आप group D का त्यारी मत कीजिए, नहीं कीजिए, लेकिन आप अधार बनाईए, अगर आप एका एक, जैसे बहुत सारे बचे क्या करते हैं, कि छोटे से गाउं से निकल कर उनका अधार बहुत कमजूर होता है, अब उनको क्या करते हैं, उसको पता भी नहीं चलेगा, रीजन है, क्यों नहीं पता चलेगा, क्योंकि वह अधार उसका सही नहीं है, आप क्या करें, जब ही अगर BPSC का त्यारी करने जाते हैं, चाहे किसी बीचे, हमारे पास भी बच्चे है, दो बच्चे का PT हुआ है, मेंस नहीं हुआ, मेंस अभ अरांगाबाद में BPSC के त्यारी के लिए आप PT तक कर सकते हैं, मेंस मुश्किल है थोड़ा, आप स्वेम पढ़के कर सकते हैं, यूटूब है, अभी बहुत सारा प्लेटफॉर्म है, जिससे आप पढ़ सकते हैं, मेहनत कर सकते हैं, लेकिन अगर आप BPSC के त्यारी करते ह तो आप साइंस पर जादा फोकस करेंगे, बट अगर आप BPSC का त्यार कीजगा, तो आपको सबसे पहले तो उसमें कम से कम 40 को करेंट होगा, दिर्डसों में, 40 करेंट होता है, करेंट पर फोकस करना है, इतिहास सबसे जादा होता है, अब इतिहास पर, ग्रूप D के कम होता है, एक उद्दुगो होता है, मुगलवन्स या दिली सल्थनत से, लेकिन BPSC के त्यारी में आप बिहार से कोश्चन होता है, 20 को, 10 को, फिर आपको इतिहास का होता है, जोगर आप भी बहुत सारा होता है, तो BPSC का पैटन अलग है, उसको त्यारी करने के लिए आप पहले NCRT पढ़िए, या Lucent को पहले कम से कम कमांड कर लिए ताकि अधार मजबूत हो जाए, ऐसा नहीं कि आप Lucent पढ़के BPSC निकाल सकते है, PT निकल सकता है, मेंस नहीं होगा, इसलिए आप पहले अधार बनाने के लिए पहले NCRT पढ़िए, NCRT पढ़ने के लिए एक ब students को कॉंपरेटिव एक्जाम के लिए, मतलब बूक, सबसे पहले तो, जैसे हम लोग है कोचिंग, देखिए, बूक से और एसाइमेंट से पढ़ाने में बहुत फरक होता है, बूक से अगर आप पढ़ाएंगे, तो जो बच्चा शुरुआत कर रहा है तयारी का, उन नहीं पढ़ाएंगा, रीजन क्या है, जैसे आप teacher कैसे पढ़ाते है, teacher पढ़ा दिये माल लिया जाकि आपको पढ़ाना है profit loss, teacher हम पढ़ाएं profit loss, तो आप एक दिन में पूरा profit loss नहीं पढ़ा पाईएगा, क्योंकि profit loss बहुत बड़ा चिप्टर है, उसमें थोड़ा time लगता है, अब कोई teacher, माल लिया जाकि हम लोग के assignment में क्या है, जैसे हम चार टाइप पढ़ाएं बच्चों को, तो उस चार टाइप से सवाल उसमें रहेगा assignment में, किताब में इसे नहीं रहेगा, एक type का इधर है, तो एक ही question है, जैसे हम लोग के assignment में क्या है, type 1 हम पढ़ाते है, तो सीखा, उभी बच्चा बहुत अच्छा कर लिया, जो सीखा उच्छा कर लिया, और जैसे जो माली हम सीखा दे कलास में, अब कलास में सीखाने के बाद, अब बच्चा घर पे practice करेगा, तो जो question हम बताएं है, उग कोश्चन अगर उदेखा, तो बहुत अच्छा कर लिया, लेकिन अगर आप किताब से बनाएंगे, तो आपको दिक्कत होगा, reason ही है किताब में line से नहीं होता है, type 1, type 2, इधर उधर होता है, इसलिए assignment जरूरी है, और अगर आप किताब की बात करें, तो देखिए, अगर हम बहुत सारे किताब बच्चे बनाते हैं, ऐसे हम prefer करते है कि जिनका basic ठीक नहीं है, अगर जो basic बनाना चाहते हैं, तो मैत में सगीर अहमत का एक book आता है, आरेश सगरवाल का book आता है, लेकिन अगर आप basic तयार कर लेंगे, ले लिजे, ले लिजे, खोल के ले लिजे, अगर आप basic तयार कर लिजेगा, तो basic तयार करने के बाद आप स्यादों का किताब से भी बना सकते हैं अगर से के माद़े हमसे देखा जाए या आप कीरन के बुक से बना सकते हैं तो जब basic मजगुत हो जाए तो इमेहत के लिए हो गया basic अगर बनाना है तो आपको पारे सगरवाल या सगीर हमद बेसिक के लिए काफी अच्छा है लगर बेसिक ठीक है तो आप राके स्याद बनाईए या कीरन बनाईए जिक्के के लिए हम लुसेंट प्रिफर करते हैं बच्छों को बहुत अच्छा वोक है अगर आप उस किताब को पढ़ेंगे तो वरंडे इक्जाम के लिए पका काफी है बहुत सँचिये है कि समॉल सीटी से इसकी प्रिफराय शाथ किया जा सकता है आप सजेस्ट पहले ऐसा महल था और अंगवाद में, बात सही है, हमारे अगल बगल के भी बच्चे क्या करते थे, कि IEC पास करते थे और त्यारी करने पटना चल जाते थे, पटना हम लोग का हब है, पढ़ाई का, तो वहाँ चल जाते थे, क्योंकि यह महल सच में नहीं था, क्यों नहीं थ ना सेट्थ प्रेक्टिस होता था, ना ही बढ़िया तरीके का पढ़ाई था, ना पैटर्न पर पढ़ाई होता था, ट्रेडिशनल तरीका था, तो आप इससे सफल नहीं हो पाते, लेकिन अब देखिए, बहुत सारे हमारे पास ऐसे बच्चे, जो पढ़ना छोड़कर अभ उस तरह का महल होता है, तो यहां भी उस तरह का महल, आप देखी रहे हैं, और अंगाबाद में आप निकल जाइए, हमारे यहां कोचिंग से निकल लिए, आपको लाएगा कि दीन भर आज तो खर बंद है, लेकिन जब आप देखेंगे तब बच्चों का आवा गमन रहता ह दिन भर, बहुत भीड़ भी है, तो आप देखेंगे, बच्चे त्यारी कर रहे हैं अब और रंगाबाद से, और यहीं से रिजल दे रहे हैं, आप देखेंगे न, बताइए, एक साल में इस कोचिंग से 50 बच्चे सफल हुए, इतना बच्चा सफल होना मुस्किल होता है, क्योंकि बच्चों को जेओ चाहिए, हम लोग देते हैं, और बहुत ज्यादा, देखेंगे, बाहर जाने से बच्चों में क्या होता है, जो बाहर जाते हैं, उनको मन में टेंसर होता है, कि हमको पढ़ना है, अब बच्चे वहां जाते हैं, तो पढ़ते हैं, और यहां के ब तो आप औरंगावाद से नहीं कर पाएंगे क्योंकि औरंगावाद अभी उस तरह का महौल भी नहीं हुआ है यहां महौल नहीं है निकलना पड़ेगा बार इदर कुछ वर्सों में ऐसा देखा गया है कि लेस बेकैंसी सरकार के तरफ से आ रहे हैं तो बहुत सारे स्टूडेंट्स कि इस फिल्ड को में बहुत कम आ रहे हैं मतलब आ रहे हैं लेकिन ज़्यादा स्कीप कर रहे हैं तो क्या उन्हें अभी भी पेक्छा रखना चाहिए इस फिल्ड में देखिए आपके बाद से सो परसंट सहमत है बहाली कम हुआ है इसमें कोई डाउट नहीं है लेकिन बहाली बहुत कम हुए चौदा के बाद बहाली बहुत कम हुए जबसे बरतवान सरकार आई है बरहाली एकदम कम हुआ है हुआ कि आप चौदा से पहले जा हम लोगों 10% अराच्छन का भी फैदा मिला है लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है देखिए आप सोचिए जहाद 14 के पहले आप जाए तेरा का बाहली हम आपको बताते है इसे सीजल 16,000 बाहली आता था 14 में 16,000 बाहली है हर एक साल आप 11 से जाईए 16,000 14,000 15,000 16,000 आपको मालू ही बहाली में क्या हो रहा है दिकत कि एक्जाम सरकार ले रहा है लेकिन ना रिजल्ट टाइम पे ना एक्जाम टाइम पे करा पा रहा है रिजल्ट पीटी दे रहा है तो मेस लटका दे रहा है मेस दे रहा है तो फाइनल मेरिट नहीं दे रहा है मतलब बहुत एक्जाम सितंबर महिने में रिजल्ट आएगा और अग दिसंबर जनवरी तक आपको जुआए नहीं इतना बढ़िया था इसको बरबात कर दिया गया खतम हो गया अब ना एक्जाम ठीक से आपको पता होगा कि 2017 में यहां धांदली भी हुआ है जिस पर जाच बइठा CBI का तो ओनलाइन एक्जाम में भी धांदली हो गया उस पर जाच बइठा जिससे जाच क्यों बइठा हुआ क्या कि CGL का एक्जाम हुआ और FCI का एक्जाम हुआ दोनों का पेटर्न सेम था कुछ टाइम हुआ क्या कि जो बच्चे CGL में 200 में 170 असी नंबर लाए है FCI में उनका नंबर है 4 और 5, 10, 15, 50 और वो ऐसे बच्चे CGL में ला दी 170 पचास तो जब दोनों का सलेवर सेम मैथ, रीजनिंग, जिक के, जी एस है तो दोनों का सलेवर सेम होने के बावजूद, एक उमें इतना जादा नंबर, एक उमें इतना कम नंबर इसलिए बहुत सारे बच्चे CAC Commission को ऐसे 50 बच्चों का लिश्ट सौपा था कि देखिए, FCI में भी 50 को मैथ, 50 को रीजनिंग, 50 को जिक के और 50 को इंगलिस है और इसमें भी, CGL में भी वही है, PT पैटरन पहले था, अब तो खर सौप हो गया, तो सेम एक जाम, सेम पैटरन, एक उमें बच्चा 170 ला दिया दूसरों में, और एक उमें ला दिया है, पचास ला दिया दूसरों में, तो आईसे कही सो हो गया, तो आईसे ही से 50 बच्चों पैसे प्राइजा, बच्चे लोग साप दिया, तो फिर उस पर जात बइठा, अभी तक जात चली रहा है, अभी कुछ देखिया क्या होता है, तो एट लिस्ट आप क्या से जेस्ट करना चाहेगा अपने स्टुडेंट्स को ताकि वो मोटिवेट होकर इस फिल्ड में बने रहे हैं और अच्छे से प्रिप्रेशन करें और सफलता प्राप्त करें इस लाइन में वही बच्चे हैं जिनके पास पैसेंस हो अगर आपके पास पैसेंस नहीं होगा आप इस लाइन में नहीं आए क्योंकि अगर आपको पास पैसेंस ना होगा तो आप कुछ ना कर पाएंगे क्योंकि थोड़ा सा टाइम लगता है जैसे आएसी का एक सिलेबस है क आप दो आरे सगरवाल का किताब बना ले, किसी इस इना का बना ले, मैत हो ही जाएगा आपसे, लेकिन इसका कोई सलिवस ने, मैत का तो सलिवस है कि Profit Loss, T.I.S.I. पढ़ लिजे, Advancement पढ़ लिजे हो जाएगा, लेकिन जिक्के जियस का बहुत सिलिवस है जो मुस्किल है पढ़ना एक साथ तो बहुत टाइम लगता है तो इसलिए थोड़ा पैसेंस रखना होगा जो भी बच्चे आपके मादे हमसे सुन रहे हैं उनको हम यही बात कहना चाहते है कि आप लगतार लगे रहें मेहनत करते रहें और जो बच्चे लगे रहें कभी निरास नहीं होते हैं इक चीज माद लिजए पांग साल लगता है दूसाल लगता है चार साल लगता है छे साल लगता है हो ही जाता है जो मेहनती होते हैं वो जल्दी कर लेते हैं और जो थोड़ा सा पढ़ते हैं कि कल पढ़ेंगे परसों पढ़ेंगे ऐसे बचे को थोड़ा टाइम लगता है लेकिन लगे रहने वाले बचे कभी आसफल नहीं हुए सफल होते ही है बहुत धन्यवाद अमिंज्ससर, अधैसे जोर्ट जुणने के लिए, और हमारे सभी परसनों का उत्तर देने के लिए चलिए आपको बहुत धन्यवाद आप सब लोग को, आप लोग कैमरा मेरें को आपको, सब भी को बहुत बहुत धन्यवाद आप आए और इतना मतलब अपना कीमती समय आज की समय में सभी लोग का समय बहुत मतलब मुश्कील समय है लेकिन फिर भी आप इतने समय में आप हम लोग को समय दिये और हम अपने माध्यम से बताना चाहते हैं कि आपका जो चैनल है नोटिफायर इसको सभी लोग सब्सक्राइब कर ले और ज़्यादा ज़्यादा सेर करें ताकि आपको अच्छा से अच्छा टीचरों का अपना भीव मिले और आप सभी लोग जो भी देख रहे हैं हमारे माध्यम से भी हमारे बच्चे जो हैं आप लोग इनको सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा ज़्यादा चैनल को आगे बढ़ाईए ताकि और अंगावाद में भी एक ऐसा प्लेटफॉर्म मिले ताकि जादा से जादा बच्चे घर बैठे एक्जाम की तैयारी करें और अगर इनको आप समर्थन देंगे तो हम लोग भी आगे बढ़ेंगे इन लोग भी बढ़ेंगे और इन लोग का चैनल के कॉल नटीफार के साथ सीवी नेस्ट इंटर्व्यू थैंक यू